सब्सक्राइब कीजिए हमाय चैनल स्पीड न्यूज को बैल आइकन को दवाई लेटेस न्यूज सबसे पहले देखने के लिए जोती रादित सिंद्या ने कांग्रेस को कहा अलविदा स्पीड न्यूज लोगसबा चुनाओं के बाद से ही कांग्रेस में मचा गमासान अभी तक सांत नहीं हुआ है कांग्रेस के बड़े बड़े निताओं का चुनाओं में हाल के बाद निताओं के बीच में दरार आ रही है पहले रावल गांधी कांग्रेस अध्यासपत से इस्तिफा देने पर अड़े थे उनके इस्तिफा देने के बाद कांगरेस अध्यास पत पर बवाल शुरू हुआ जो पार्टी की वरिष्ट निता सोनिया गांदी के अंतरी मध्यास बनने पर खत्म हुआ और अब मद्यपिदिस कांगरेश अध्यश पति के नाम पर हंगामा हो रहा है इसी हंगामे के बीच कांगरेश के वरिष्ट निता जोतीरादिस सिंधिया ने पार्टी का दामन छोड़ दिया है मद्यपिदिस की राजनेति गलियारों में शुक्रवार को एक खवय तेजी से चल रही है जिसमें कहा जा रहा है कि जोतीरादिस सिंधिया ने कांगरेश की अंतरिम अध्या सोनिया गांधी को अल्टिमेट दिया है ऐसा कहा जा रहा है कि सिंधिया सोनिया गांधी से डिमांड कर रहे हैं कि उन्हें कांग्रेश का अध्याश बनाय जाए नहीं तो वे कांग्रेश को अलविदा कर देंगे इस बारे में कमलनाथ सरकार के कैबिनेट मंत्री और सिंधिया समर्तन प्रद्युमन सिंग तोमन ने कहा है कि या केवल अकवा है सिंधिया पद की लालसा में कभी नहीं रहे हैं वा सिर्फ समाज सेवा के लिए राजनीती करते हैं कुछ लोग हैं जो ऐसे अकवा फैला रहे हैं लेकिन कांग्रेस के लोगों की भावना है कि सिंधिया जी को प्रदेश अद्यस बनाए जाए उनके समर्तन उन्हें प्रदेश अद्यस बनाने की मांग कर रहे हैं मद्यपिदेश में किgoing लिए इस बारे में चर्चा करने आज CM कमनाद भी सोनिया गांदी से चर्चा करेंगे अब जल्द ही मद्यपिदेश में नई कांगरेश अद्टेश के नाम पर मौल लगेगी प्राइब आप दोस्तों आपका इस न्यूस के बारे में क्या सूचना हमें कमेंट करेंट। जरू बते ही साथी साथी इस वीडियो को लाइक करें शियर करेंगे हमाई चैनल इस्पीड निईस को सब्सक्राइब जरू से कर लिए कुछ हम आपके लिए ऐसी बड़े बड़े अपडेश लाते रखते हैं मिलते हैं नेस्ट वीडियो में जब तक के लिए बाई बाई